सुखेश चंद्रशिखर जो अभी जेल के अंदर बंद है गोडाली के अंदर एक जेल के अंदर बंद है लेकिन इसी बीच आप सुटी को बता दूँ कि इतिहार जेल के अंदर इनके लिए महेंगी शराब मोबाइल और लैक्टॉप की व्यास्थाइं भी कर दी गएंगी वह आपर अपनी एश और आम भी जिन्दी की जी रहे हैं लेकिन इसी बीच अब बड़ी खबर दे सामना ही है कि जेल के ही डीजी और अधिकारियों के उपर लगबग लगबग 12 करोड रुपए इनसे वसूलने की बात सामना ही है जिसमोंने लैप्टॉप भी दिया गया उन अधिकारियों के उपर 12 करोड रुपए लेनी की बात भी सामना ही है सूतरों के मुताबिब नजर रही है साथ ही इसमें 82 लोगों के उपर अभी केश दर्ज कर जया गया है क्या कुछ है मामला बया कर रहा है सिदा रूप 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 राते है हमारे इस रिपोर्ट से जेल के अंधर बंध ठक सुकेश चंदरशेगर ने तिहार जेल के मौजूदा डीजी संदीब गोयल पर डरा धमका करके पैसे वसूलने का आरोप लगाया है जेल सूतरों की माने तो सुकेश ने दिल्ली पुलिस के आर्थे कपराद शाखा EUW इसके लिखे जानकारी दी है जाच जिंसी के निशाने पर हैं और इनमें से 19 लोग किरफतार भी हो चुके हैं इन अधिकारियों के उपर आरोप है कि सुकेश जब रुएनी जेल के अंदर बन था तब उसने अपनी सुक्स विधाओं और अराम के लिए जेल प्रिशासन से लेकर के कई कर्मचारियों और अधिकारियों को 5,000 रुपै से लेकर के लाखों रुपै महिने दिये थे वहीं सुत्रों की माने तो जेल के बैरेट में सुकेश, दो मुबाइल फोन, लैपटॉप और इस्तमाल भी कर रहा था इन सब्जीजों का उसके लिए 5 इस्थार होटल से खाना और महिंगी शिराब भी मंगाई जाती थी, फोन के जरीए पता चला कि सुकेश की संपर्ग में दीबक रमानी, पिंकी एरानी और भी मोहन रज, के अलावा कई अन्या लोग भी शामिल थे फुलाद इस्थार दुले की तमांग बड़ी खबरोग लेता ही बने लीगे निउचाइटिंगे साथ, नमस्कार